नमस्कार। मी सुरेख मराठी बोलू शकत नाही कारण माझी बायको मराठी है। अनुष्ठान की तरह मैं हर काम करता हूँ, मेरा स्वभाव है, पहले प्रणाम करता हूँ। मैं जाहिर है भाषण देने तो नहीं आया, अपनी सोच को, अपने कुछ विचारों को साझा करने आया हूँ। हम सालों से, दशकों से, सदियों से एक सवाल पूछते आ रहे हैं अपने आप को, दूसरों को, और जिसका जवाब मुश्किल से मिलता है वो ये है कि क्या सच में नसीब जैसा कुछ होता है? क्या जो हमारे जीवन में हो रहा है वो प्री ऑर्डेन्ड है? क्या वो पहले से तय था? आम तौर पर और एक दूसरे को सांत्वना देने के लिए ही सही हम कहते हैं कि भगवान ने ऐसा सोचा था, यही लिखा था। और मेरा ये ख्याल है, मैं विश्वास करता हूँ कि ये हम सांत्वना देने भर के लिए कहते हैं, क्योंकि अगर सब कुछ पहले से तय है तो जैसे कि मैंने अपनी पुस्तक में भी लिखा है कि तो फिर कर्म क्यों किया जाए, प्रयत्न क्यों किया जाए, प्रयास क्यों किए जाएँ। यहाँ तक सुनने में आता है कि अगर मैं प्रयास करता हूँ तो वो भी पहले से लिखा हुआ है, पहले से ये तय था कि मुझे प्रयास करना है और उसकी वजह से मुझे सफल होना है, या मुझे प्रयास नहीं करना है और सफल नहीं होना है। तो इसमें सच क्या है? मैं जहाँ तक निरीक्षण कर पाया हूँ जीवन भर, जहाँ तक मैं निष्कर्ष पर पहुँच पाया हूँ, मैं ये समझता हूँ कि इसमें दो कंपोनेंट्स हैं जिसे हम नसीब की संज्ञा देते हैं। उसमें दो कंपोनेंट्स हैं, दो फैक्टर्स हैं। एक है दिशा और एक है दशा। ये दोनों जब मिलते हैं तब हमारे जीवन का पथ तय होता है कि हम कहाँ पहुँचते हैं, कैसे पहुँचते हैं, क्या परिणाम निकलता है, क्या हम असफल हैं, क्या हम सुखी हैं। क्योंकि सुखी होने की व्याख्या भी, परिभाषा भी तो अलग-अलग है। जैसे कि ये लिखा हुआ था कि इस वाक्य के बाद मुझे पानी पीना है, और ये बॉटल बंद करनी है। तो अगर दशा और दिशा में मेरा विश्वास है तो ये कौन तय करता है? He is very lucky that he was born an Ambani. So why wasn't I lucky to be born a Bhimani? Now, what is that luck? It is coordinates. आप कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में या आजकल एक्सेल में कैसे कहते हैं, ये रो ये कॉलम, दैट्स योर कोऑर्डिनेट। तो आपको आप अपना एड्रेस, अपना पता, लोकेशन मिल जाता है। तो मेरे कोऑर्डिनेट्स क्या थे कि मेरे माता-पिता के घर में मेरा जन्म हुआ, मैंने कोई कोशिश नहीं की थी। मेरे माता-पिता कितने पढ़े लिखे थे, मैंने कोई कोशिश नहीं की, मैंने उसके बारे में कुछ भी नहीं किया। How, how did I deserve it? मुझे माता-पिता ने क्या संस्कार दिए, मुझे कौन से स्कूल में भेजा, मेरे दोस्त अहबाब कौन थे, मेरा स्वभाव कैसा था, जन्मजात स्वभाव कैसा था और उस स्वभाव का पालन पोषण कैसे किया गया। जैसे समझिए मैं जिद्दी था और मेरे माँ-बाप ने उसको, उस जिद को चलने दिया, अच्छी दिशा में चलने दिया या हमारा बच्चा ही ऐसा है हम क्या करें, उस दिशा में चलने दिया। तो ये सारे संजोग, ये सारे सर्कमस्टेंसेस मिलकर एक शब्द में हम उसको कहते हैं लक, कि ये इसका नसीब, कि इसका जन्म ही ऐसी जगह हुआ। उसके बाद जैसे वो बच्चा, व्यक्ति बड़ा होता जाता है, जीवन के कितने सारे मोड़ों पर उसे निर्णय लेने पड़ते हैं, चाहे वो निर्णय किसी, किसी की मदद से ले, किसी की सलाह से ले, किसी बड़े को देखकर एग्जाम्पल के तौर पर, उदाहरण के तौर पर कि मैं भी ऐसा बनूं, बने, ले इस तरह से निर्णय ले, या खुद रिबेलियस होकर कि दुनिया चाहे जो कहे, मेरे आसपास वाले जो कहें, मैं तो ये करूँगा क्योंकि मुझे ये अच्छा लगता है। तो उसके जो संजोग, जो प्राकृतिक संजोग, जहाँ वो पैदा हुआ, जो माँ-बाप मिले, जो संस्कार मिले, जो पढ़ाई लिखाई मिली और जो निर्णय उसने लिए, वो हमारी जिंदगी का पथ, मार्ग तय करता है। इसे आप क्या कहेंगे? क्या सिर्फ कर्म का परिणाम कहेंगे या लक कहेंगे? मैं इसे दो हिस्सों में बांटता हूँ। एक है दिशा। पहली दिशा तय हुई जहाँ आपने जन्म लिया, और दूसरी आपने जो तय किया, आपने जो निर्णय लिया, वो दशा तय करेगा। मैं दूर तक जाता ही नहीं, मैं अपना ही उदाहरण लेता हूँ। You might be surprised to know that I'm a chemical engineer. I am an MBA. I worked with a world famous MNC, uh, the world's second largest chemicals manufacturing company and one of the largest in India. आज नहीं है वो। और उसके बाद मैंने एक तरह से यूँ कहो तो मुझे ऐसा रास्ता अपनाना पड़ा और फिर मैंने अपनाया कि मैं एक महामार्ग पर था, आज जिसे गडकरी जी का सिक्स लेन एक्सप्रेसवे कहते हैं, और वहाँ से मैं जंगल की ऐसी पगडंडी पर आ गया कि जिसका गंतव्य भी दिख नहीं रहा था, जिसकी मंजिल दिख नहीं रही थी। और हमें ये पता भी था कि शायद इसकी मंजिल कोई है नहीं, इसका भविष्य है या नहीं कोई नहीं जानता। लेकिन इतना था कि एक बार वो निर्णय लेने के बाद मैं जी जान से उसके पीछे लग गया, जिसने शायद मेरी दशा तय की। दिशा तय करने में मेरा ये विश्वास है कि शायद मेरे ग्रह काम कर रहे थे। मेरी कुंडली देखकर ये बताया भी गया था, जिस पर कभी विश्वास नहीं किया था, कि ये तो कंठ की कला करेगा। हरे एक मारवाड़ी कच्छी परिवार का लड़का, वो भी चौथी संतान, न खुद को न किसी को पड़ी है कि ये क्या करेगा, बस पास हो जाए फिर देखेंगे। बहुत सारे कच्छी भाटिया हैं, हम कच्छी भाटिया हैं, तो बड़ी-बड़ी कंपनियाँ हैं, वहाँ बिठा देंगे। बैंक ऑफ इंडिया हमारा था, नेशनलाइज हुआ उससे पहले, Wallace Flour Mills, Indian Plywood, क्या-क्या नहीं थे, उसमें कहीं बैठ जाएगा।
लेकिन ये तो बिल्कुल रिबेलियस निकला। मैं इतनी बड़ी कंपनी में काम कर रहा था, लेकिन पंद्रह रुपए, पंद्रह, आज पंद्रह रुपए में रिक्शा मीटर डाउन भी नहीं होता है, की फीस के लिए मैं 27 किलोमीटर ऑल इंडिया रेडियो जाता और कोई 27 मिनट का रेडियो प्रोग्राम, लाइव प्रोग्राम करके आता। वहाँ जो मुझे संतुष्टि मिलती तो मैं दूसरे दिन कंपनी में जाकर सोचता कि मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ। अरे यहाँ तो रुतबा है, यहाँ तो इतनी बड़ी सैलरी है और इतना भविष्य है। फिर कुछ दिन के बाद मुझे किसी बड़े अफसर ने हमारी कंपनी के फ़ोन किया, इंटरनल कॉल किया कि अरे भाई हमको पता नहीं था कि हमारी कंपनी में भी एक सेलिब्रिटी है। कौन सर, किसकी बात कर रहे हैं? अरे वाह वाह, छुपे रुस्तम हो तुम, यहाँ मेरे सामने एक ब्रोशर पड़ा है, आज की शाम की आ, कोई इवेंट है, म्यूज़िक की इवेंट है, बड़े बड़े नाम है, उसमें नीचे लिखा है कंपेयर Harish Bhimani. मैंने कहा मैं पकड़ा गया आज, क्योंकि मैं छिप छिप के एंकरिंग के लिए जाता था, डर बड़ा लगता था एंकरिंग करते हुए, लेकिन जाता था, क्योंकि वहाँ जाकर जैसे अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ, वो मुझे बड़ा अच्छा लगता था। क्यों अच्छा लगता था कोई नहीं जानता। एक गायक को क्यों अच्छा लगता है, वो क्यों गाते हुए उसको, उसको क्यों वो स्वर्ग में होता है, नहीं पता। किसी वक्ता को, किसी मिमिक को कहिए कि वो दूसरों की जब नकल उतारता है, वो नकल नहीं उतारता है, उसकी आत्मा उसमें प्रवेश कर जाती है, ऐसा लगता है, और वो वो बन जाता है, वो नवीन प्रभाकर नहीं रहता। <laughs> तो ये एक अजीब चीज होती है, ये कहाँ से आती है ये तो मेरे ख्याल से ज्योतिषी भी नहीं बता सकते। लेकिन मेरा ये विश्वास है, मेरा ये इवन एज एन इंजीनियर, मेरा ये अटूट विश्वास है कि ये ग्रहों की, उनकी ग्रेविटी की, उनके आसपास जो कोई वर्ण है उसका प्रभाव हम पर है। देखिए, हमारे ग्रहों में एक छोटा ग्रह पृथ्वी, जिसका एक छोटा सा उपग्रह चंद्र, वो अगर हमारे महासागरों पर, यानी कि जितनी ज़मीन है उससे चार गुना पानी है, उस पर इतना प्रभाव डाल सकते हैं तो हम पर क्यों नहीं? और चंद्र तो इतना सा है, शनि कितना बड़ा, शुक्र कितना बड़ा, गुरु, मंगल, ये क्यों प्रभाव नहीं डाल सकते? हाँ, इसको साइंस के रूप में इसकी स्टडी कम की गई है। साइंस दो प्रकार के होते हैं। साइंस की स्टडी, साइंस का अध्ययन दो प्रकार का होता है। एक है एम्पिरिकल, यानी कि जो घटनाएँ घटित होती हैं उसके ऊपर उसका आधार लेकर हम कहते हैं कि हाँ शायद यही है कि भाई यहाँ आने वाले अधिकतर लोग आज नाश्ते में चाय ही पीकर आए हैं। तो इसके ऊपर से आप निष्कर्ष पर पहुँच सकते हैं कि ऐसे प्रोग्राम में इतने बजे आने वाले लोग चाय पी के आते हैं। मगर दूसरे, दूसरा है थियोरेटिकल साइंस। दुर्भाग्य से हमारे देश में एम्पिरिकल साइंस जो कि ज्योतिषी है को बढ़ावा नहीं दिया गया, उसे थियोरेटिकल साइंस नहीं बनाया गया। और इस दिशा में कार्य करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि मेरा ये विश्वास है कि जो ग्रहों का प्रभाव और शायद हमारे पूर्व जन्म का प्रभाव, ये दोनों मिलकर दिशा तय करते हैं, हमारा कर्म दशा तय करता है। तो हमारा जो दशा है वो तो आप पर है, उसके बारे में आपको प्रोत्साहित किया जा सकता है, आपको इन्फ्लुएंस किया जा सकता है, आप पर दबाव डाला जा सकता है, लेकिन करना तो आपको है, करना तो मुझे ही है। मेरी दशा सुधारने बिगाड़ने के लिए जो करना है मुझे ही करना है, लेकिन दिशा के लिए हम, अ, सहायता ले सकते हैं। और मेरा ये विश्वास है कि उस सहायता का नया आरंभ आज से हो रहा है। और हृदय से मेरी शुभकामनाएँ इस अभियान को हैं। नमस्कार।